Hello everyone, welcome to FOC class 11 and 12। आज की वीडियो में हम class 12 information technology IT code 802 guess paper part 3 discuss करने वाले हैं फॉर CBSE board exam. इससे पहले हमने टू पार्ट्स ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं, जहां पर हमने section A objective type questions को कंप्लीट किया था एंड उसके बाद के क्वेश्चंस हम आज कवर करेंगे। Section B subjective type questions 30 marks का होगा एंड सबसे पहले यहाँ पर EMPLOYABILITY SKILLS के 5 क्वेश्चंस गिवन होंगे, जिसमें से कोई भी 3 answer करने हैं एंड हर एक question 2 मार्क्स का है। सो EMPLOYABILITY SKILLS में जो हमने ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चंस किए थे तो वो सभी वन वन मार्क के थे, क्योंकि आप जानते हैं ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चंस में 1 मार्क के क्वेश्चंस ही पूछे जाते हैं। And then subjective type questions में आपको EMPLOYABILITY SKILLS से जो क्वेश्चंस मिलेंगे वो सिर्फ 2 मार्क्स के होंगे। मींस 2 मार्क्स से ज़्यादा का question आपसे EMPLOYABILITY SKILLS से नहीं पूछा जाएगा। सो, यहाँ पर आपको 20 से 30 वर्ड्स में answer करना है। First question is, what are the steps towards self awareness? Self awareness के लिए क्या-क्या स्टेप्स होते हैं वो यहाँ पर बताने हैं, तो आपको रिकॉल करना है। 3 स्टेप्स हमने पढ़े थे। फर्स्ट स्टेप है gaining a greater awareness of one's emotions, means खुद के इमोशंस को अच्छे से समझना, इस बारे में अवेयर होना, मींस ये जानना कि हमारे क्या इमोशंस हैं। Then second step, making a habit of tracking one's feelings, means हम क्या फील कर रहे हैं, हमारी क्या भावनाएं हैं, ये हम समझ पाएँ, इस चीज़ के लिए हमें हैबिट बनानी चाहिए। Then third step, expanding one's practice to areas of life beyond the person's feelings, means आपने अपने इमोशन समझे, अपनी फीलिंग समझी, सिर्फ इतना ही काफ़ी नहीं है, उसके बियॉन्ड भी कुछ एरियाज़ हैं लाइफ में जहाँ तक हमें अपनी सोच को पहुँचाना है एंड हमें उन एरियाज़ तक पहुँचना है जो इमोशंस एंड फीलिंग्स से भी बियॉन्ड है किसी भी पर्सन की लाइफ में। तो अगर हमें सेल्फ अवेयर होना है तो हमें खुद के इमोशंस को समझना होगा, फीलिंग्स को समझना होगा एंड उसके बियॉन्ड भी कुछ एरियाज़ हैं जिस तक हमें पहुंचना होगा। Then the next question, what are the learning objectives of effective communication? Means हम इफेक्टिव communication क्यों सीखते हैं, क्या मेन ऑब्जेक्टिव होता है? तो दो मेन ऑब्जेक्टिव होते हैं। सबसे पहला development of interpersonal skills, means हम दूसरे लोगों से किस तरह से बात करते हैं, किस तरह से मिलते हैं, ये होती हैं इंटरपर्सनल skills. तो इनको डेवलप करने के लिए हम इफेक्टिव communication सीखते हैं and to express effectively and with maximum efficiency. जब भी आप किसी को कुछ भी information कम्युनिकेट कर रहे हैं, किसी से भी communication कर रहे हैं, तो आप अपने आप को इफेक्टिवली एक्सप्रेस कर पाएँ, जो भी information है वो प्रॉपरली कम्युनिकेट कर पाएँ एंड मैक्सिमम एफिशिएंसी के साथ, मींस आप पूरी बात बता पाएँ, इसके लिए हम इफेक्टिव communication सीखते हैं। Then next question, what is rooftop rainwater harvesting, where can it be installed? So ये टू क्वेश्चंस हैं एंड, uh, यहाँ पर बेसिकली टू पार्ट्स गिवन हैं, तो आपको सेपरेटली answer करना है। सबसे पहले पहले पार्ट का answer करेंगे, roof top rain water harvesting क्या होता है। ये एक ऐसा प्रोसेस होता है जहाँ पर हम रेन वाटर को टैंक्स में कलेक्ट करते हैं सो that हम उसको बाद में दूसरे पर्पज़ के लिए यूज़ कर पाएँ। मीन्स रेन वाटर अगर हम स्टोर नहीं करेंगे तो वो वेस्ट जाएगा, बट वो वेस्ट ना हो इसलिए हम उसे स्टोर कर लेते हैं, कलेक्ट कर लेते हैं टैंक्स में सो that बाद में यूज़ हो पाए। Then it can be installed in all houses and buildings. Means जो भी हाउसेज एंड बिल्डिंग्स हम बना रहे हैं हम वहाँ पर ऐसा सिस्टम, ऐसा अरेंजमेंट कर सकते हैं कि जो भी रूफ टॉप पर रेन वाटर कलेक्ट होता है हम उसे टैंक्स में कलेक्ट करें एंड उसे यूज़ कर सकें। सो, हम इसे सभी हाउसेज एंड बिल्डिंग्स में इंस्टॉल कर सकते हैं। question 10 में हमें बताना है स्लाइड लेआउट की क्या रिक्वायरमेंट होती है एंड लिब्रे office इम्प्रेस की स्लाइड का डिफ़ॉल्ट लेआउट क्या होता है। तो हम जब स्लाइड लेआउट यूज़ करते हैं तो हम जो हमारे स्लाइड का कंटेंट है वो ऑर्गेनाइज्ड वे में अरेंज करते हैं। फॉर एग्जांपल सपोज़ आप जो स्लाइड बना रहे हैं वहाँ पर टाइटल, टेक्स्ट, इमेजेस प्रेजेंट है, बट अगर आप लेआउट यूज़ नहीं करेंगे तो आप उन्हें ऑर्गेनाइज नहीं कर पाएंगे या फिर आपको मैनुअली ऑर्गेनाइज करना पड़ेगा। बट अगर आपने लेआउट यूज़ किया है तो जहाँ पर टाइटल का स्पेस है वहाँ पर आप टाइटल एंटर करेंगे, जहाँ पर टेक्स्ट का स्पेस है वहाँ पर आप टेक्स्ट एंटर करेंगे एंड जहाँ पर इमेज पुट करनी है आप वहाँ पर इमेज इंसर्ट कर सकते हैं। तो इसलिए लेआउट का ये बेनिफिट है कि वहाँ पर जो भी कंटेंट होगा वो एक ऑर्गेनाइज्ड वे में अरेंज हो जाएगा। एंड अगर हम अपनी प्रेजेंटेशन लिब्रे office इम्प्रेस में बना रहे हैं तो स्लाइड के डिफ़ॉल्ट लेआउट में दो टेक्स्ट बॉक्स होते हैं। पहला टेक्स्ट बॉक्स टाइटल के लिए होता है जहां पर हम टाइटल एंटर करते हैं एंड then second one होता है कंटेंट के लिए, मींस जो भी हमें टेक्स्ट लिखना है वो हम कंटेंट टेक्स्ट बॉक्स में एंटर करते हैं। Then question 11, यहाँ पर बताया गया है नमन एक स्मॉल स्केल एंटरप्रेन्योर है एंड वो कैपिटल गेन करना चाहता है। तो हमें बताना है ऐसे स्मॉल स्केल एंटरप्रेन्योर्स को हेल्प करने के लिए इंडियन गवर्नमेंट ने क्या-क्या स्टेप्स लिए हैं। तो ये 2 मार्क्स का question है, आप सिंपल स्कीम्स के नेम मेंशन करेंगे।
सो, सबसे पहले हमें बताना है इंडियन गवर्नमेंट ने डिफरेंट स्कीम्स लॉन्च की हैं स्मॉल स्केल एंटरप्रेन्योर्स को हेल्प करने के लिए। एंड यहाँ पर हमने कुछ स्कीम्स का नेम मेंशन किया है, जैसे कि government Mudra Yojana, credit guarantee scheme, stand up India scheme. So ये सभी स्कीम्स इंडियन गवर्नमेंट ने स्मॉल स्केल एंटरप्रेन्योर्स को हेल्प करने के लिए लॉन्च की हैं। यहाँ पर सभी स्टूडेंट्स के लिए एक important information है। जैसा कि आप जानते हैं 2 अप्रैल 2024 को आपका class 12 CBSE board exam है। तो उससे पहले हम एक लाइव डाउट सेशन लेने वाले हैं गूगल मीट पर 31 मार्च 2024 को। संडे होगा, 9 ए एम पर ये सेशन होगा एंड ये एक पेड सेशन है। सो अगर आप इंटरेस्टेड हैं ज्वाइन करने में तो आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स चेक कर सकते हैं, वहाँ पर डिटेल्स गिवन हैं। एंड ऑल्सो स्टूडेंट्स, मैं आपको इन्फॉर्म कर दूं, कुछ स्टूडेंट्स को अभी भी कंफ्यूजन है तो मैंने सोचा कि आपको वीडियो में ही बता दिया जाए, because कमेंट्स में आपको शायद नहीं पता चल पाता है या फिर आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स चेक नहीं करते हैं। जितनी भी वीडियोस आपके Information Technology की प्रिपरेशन के लिए नेसेसरी हैं सभी ऑलरेडी चैनल पर अपलोडेड हैं। देखिए, सबसे पहले आपको स्ट्रैटेजी वीडियो देखनी है। इसमें आपको बताया गया है कि आपको कहाँ कहाँ से कौन सी रिसोर्सेज मिलेंगी एंड किस तरह से आपको पढ़ना है। And class 12 information technology का सिलेबस भी वहाँ पर डिस्कस्ड है। अगर आपको सिलेबस नहीं पता है तो आप स्ट्रैटेजी वीडियो में देख सकते हैं। देन अगर आपने पहले से ऑलरेडी सिलेबस कवर किया हुआ है तो एक बार आप क्विक रिवीजन वीडियो देख लेंगे। एंड अगर सिलेबस आपने अभी तक बिल्कुल भी नहीं किया है तो आप one shot वीडियोस देखेंगे जो चैप्टर वाइज अवेलेबल हैं, तो उससे आपको हर चैप्टर की अंडरस्टैंडिंग मिल जाएगी। देन आप चैप्टर वाइज पीवाईक्यू वीडियोस देखेंगे, हर चैप्टर की पीवाईक्यू वीडियो आपको मिल जाएगी, तो उसमें आपको पता लगेगा कि board exam में किस तरह के क्वेश्चंस कौन से चैप्टर से आते हैं। Then CBSE sample paper video देखेंगे, बिकॉज आप जानते हैं अगर आप सैम्पल पेपर प्रैक्टिस कर लेते हैं तो आपको पता चल जाता है कि board exam में क्या question पैटर्न रहने वाला है, किस तरह की मार्किंग स्कीम होगी, ये सभी चीज़ें क्लियर हो जाती हैं। Then previous year CBSE board exam paper की वीडियो देखेंगे, बिकॉज वहाँ पर हमने प्रीवियस ईयर पेपर डिस्कस किया है एंड उससे भी आपको काफ़ी हेल्प मिलती है। एंड जैसा कि हमारा जो करंटली रनिंग सीरीज़ है गेस पेपर्स, सो यहाँ पर इस सीरीज़ में भी आपको कंटिन्यू रहना है। हमने ऑलरेडी 2 पार्ट्स अपलोडेड कर दिए थे एंड ये थर्ड पार्ट है, इसके बाद भी पार्ट्स आएंगे एंड आपको ये कंप्लीट सीरीज़ देखनी है। एंड इतना अगर आप कर लेते हैं उतना आपके exam के लिए सफिशेंट है। ओके स्टूडेंट्स, आपको टेंशन लेने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है। अगर आपने इतना कर लिया है तो आप बहुत अच्छा परफॉर्म करके आएंगे अपने exam में। ओके, एंड अगर आप ये डाउट सेशन लेने में इंटरेस्टेड हैं तो आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स चेक कर सकते हैं।
So students, that was all for today. सभी important वीडियोस का लिंक डिस्क्रिप्शन में गिवन है। अगर आपको class 12 information technology IT code 802 के लिए all in one book purchase करनी है जिसमें notes, PYQs and sample papers available हैं, तो आप डिस्क्रिप्शन में चेक कर सकते हैं, लिंक गिवन है।